Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में वन डे एग्जाम्स के लिए जो हमारी टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज़ चल रही है ज्योग्राफी की, स्टार्ट की है हमने, तो उसमें ये फोर्थ टॉपिक है जिसमें हम कवर करेंगे प्रायद्वीपीय भारत के पठार से जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं वो सारे कवर करने वाले हैं। इससे पहले तीन वीडियो डल चुकी हैं जिनमें लेटेस्ट जो डली है वो उत्तर भारत का विशाल मैदान था, ठीक है, तो वो आप लोग देख लीजिएगा। सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं। फर्स्ट है, कौन दुनिया का प्राचीनतम वलित पर्वत है? ऑप्शंस हैं अरावली, सतपुड़ा, पश्चिमी घाट या फिर नीलगिरी। ठीक है, तो जो अरावली पर्वत है वह एक वलित पर्वत है। Option number A is correct. Explanation नहीं दूंगी because एक एक लाइन से यहाँ पर क्वेश्चंस बने हैं। अगर मैं यहाँ ये बता दूंगी अरावली पर्वत क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को पहले पता चल जाएगा। That's why I am not telling you anything about this. Okay, answer A है अरावली दुनिया का प्राचीनतम वलित पर्वत है। प्रायद्वीपीय भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में अरावली पर्वत का विस्तार है। ध्यान से आप लोग ज्योग्राफी के मैप के साथ क्वेश्चंस लगाया करिए। यह गुजरात के पालनपुर से दिल्ली तक 800 किलोमीटर में फैला हुआ है। <clears throat> नेक्स्ट है, अरावली पर्वत की अनुमानित आयु कितने मिलियन वर्ष मानी जाती है? Your options are 417, 470 million वर्ष, 570 मिलियन वर्ष या फिर 670 मिलियन वर्ष या फिर 770 मिलियन वर्ष। तो इसकी जो अनुमानित आयु मानी जाती है, कितने वर्षों पुराना है ये, तो 570 मिलियन वर्ष पुराना माना जाता है। Option number B is correct. Aravalli का निर्माण प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ था। अरावली की अनुमानित आयु 570 मिलियन वर्ष मानी जाती है। क्लियर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कौन भारत में अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है? Your options are Aravalli, Satpura, पश्चिमी घाट या फिर नीलगिरी। अरावली पर्वत ही है जो कि अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है। Option number A is correct. Bharat में अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण एक अरावली पर्वत है। अवशिष्ट पर्वत वे होते हैं जिनका आकार अपरदन के कारण छोटा हो जाता है और वे अब मूल पर्वत का अवशिष्ट भाग के रूप में बचे रह जाते हैं। ठीक है, अवशिष्ट मीन्स उससे बचा हुआ भाग जो होता है। अरावली पर्वत की अधिकतम लंबाई किस राज्य में है? Your options are Gujarat, Delhi, Rajasthan and Haryana. ठीक है, तो अरावली पर्वत की सबसे ज़्यादा लंबाई जो है वह राजस्थान में है। Option number C is correct. Aravalli की अधिकतम लंबाई राजस्थान में है। दक्षिणी राजस्थान में अरावली को जरगा पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। गाइस प्लीज़ रिमेंबर दिस, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। ठीक है, नाम से जाना जाता है, दिल्ली में इसे रिज नाम से जाना जाता है। तो जहाँ पर अलग अलग नामों से जाना जाता है पहाड़ियों को, उनके नाम आप याद रखा करिए। नेक्स्ट है अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर या मतलब सर्वोच्च पार्ट जो उसका है सबसे ऊंचा कौन सा है, उसकी सर्वोच्च चोटी पूछी गई है। तो ऑप्शंस हैं अमरकंटक, महेंद्रगिरी, पारसनाथ या फिर गुरु शिखर। ठीक है, तो इसका जो सबसे ऊंचा पार्ट है यानी कि सबसे ऊंची चोटी है वह गुरु शिखर है, जिसकी जो लंबाई है, ऊंचाई है मतलब 1722 मीटर है। ठीक है, तो याद रखिएगा option number D is correct. Aravalli पर्वत <clears throat> का सर्वोच्च शिखर गुरु शिखर माउंटेन माउंट आबू के पास है। माउंट आबू में जैन धर्म का प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर भी है। ठीक है, तो ये फैक्ट आप लोग याद रखना। और इसकी जो लंबाई है, ऊंचाई है, वो मैंने इसलिए बताई क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि चार पर्वतों के नाम दे देगा, इनको सीक्वेंस में लगाइए इनकी ऊंचाई के हिसाब से। ठीक है, तो वहाँ आपको ऊंचाई याद होनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट, मालवा का पठार की अवस्थिति निम्नलिखित में से किसके बीच में है? योर ऑप्शंस आर अरावली और विंध्य पर्वत के बीच में, विंध्य और सतपुड़ा पर्वत के बीच में, या फिर पश्चिमी घाट और सतपुड़ा पर्वत के बीच में, या फिर पश्चिमी घाट और अरावली पर्वत के बीच में। तो अगर आपने मैप को देखा हुआ है अच्छे तरीके से तो इसका जो आंसर है यानी कि मालवा का पठार जो है वह अरावली और विंध्य पर्वत के बीच में है। Option number A is correct. ठीक है, मालवा का पठार की अवस्थिति अरावली और विंध्य पर्वत के बीच में है। मालवा पठार ज्वालामुखी लावा से निर्मित है। मैंने आपको कई बार बताया है ज्वालामुखी पर्वत भी होते हैं कई सारे, तो वो वे होते हैं जब ज्वालामुखी होता है तो उसकी जो शेप बन जाती है उसी को ज्वालामुखी पर्वत का नाम दे दिया जाता है। ठीक है, इसलिए इस पर बेसाल्ट चट्टान भी पाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कहाँ अवनलिका या खड्ड अपरदन के उदाहरण देखने को मिलते हैं? ऑप्शन हैं दक्कन का पठार, छोटा नागपुर का पठार, मालवा का पठार या फिर शिलोंग का पठार। ठीक है, तो जहाँ खड्ड और अवनलिकाएं देखने को मिलती हैं वो है आपका मालवा का पठार। Option number C is correct. ठीक है, चंबल तथा उसकी सहायक नदियों ने मालवा पठार को बहुत अधिक अपरदित करके काट छांट दिया है, जिससे बीहड़, बीहड़ मीन्स टू से आप खड्ड कह सकते हो, जैसे बन गए हैं। इस अपरदन को हम अवनलिका या खड्ड अपरदन भी कहते हैं। अवनलिका मीन्स टू से वो ऐसे पार्ट बन जाते हैं ना नदियों जैसे, जो इसके किनारे टाइप से, जहाँ से मान लो एक नदी निकल के गई है और वो चीज़ जैसे वो खाली जो जगह है उसको अवनलिका टाइप से आप कह सकते हो। इस अवनलिका अपरदन से प्रभावित भूमि को बीहड़ या उत्खात भूमि भी कहते हैं। बुंदेलखंड का पठार कितने राज्यों में फैला हुआ है? योर ऑप्शंस आर एक दो तीन चार। वाओ, योर ऑप्शंस आर एक दो तीन चार।
क्या बात है। खैर आंसर बता दीजिए क्या है। इसका आंसर है दो राज्यों में फैला हुआ है। It means option number B is correct. Bundelkhand के पठार का विस्तार मध्य प्रदेश व उत्तर प्रदेश में है। इसके अंतर्गत उत्तर प्रदेश के सात जिले जिनके नाम हैं जालौन, झांसी, ललितपुर, चित्रकूट, हमीरपुर, बांदा एंड महोबा आते हैं। यह एक सूखा प्रभावित क्षेत्र है। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन, किस पर्वत श्रेणी के अंतर्गत पारसनाथ की पहाड़ियाँ पाई जाती हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और इसमें कोई ऐसा, इस टेस्ट सीरीज में कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं जो इंपॉर्टेंट नहीं है। Okay, so your answer is, पहले ऑप्शंस पढ़ देते हैं, अरावली, सतपुड़ा, पश्चिमी घाट एंड विंध्य पर्वत। प्रश्न क्या है, पारसनाथ की पहाड़ियाँ कहाँ पाई जाती हैं? ठीक है, तो ये पाई जाती हैं आपकी विंध्य पर्वत श्रेणी जो है पूरी उस पर। It means option number D is correct. Vindhya पर्वत श्रेणी का विस्तार मालवा पठार के दक्षिण गुजरात से लेकर के मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार तथा छत्तीसगढ़ तक है। विंध्य पर्वत को पूर्व में कैमूर और मांडेर पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। इसी श्रेणी के अंतर्गत पारसनाथ की पहाड़ियाँ भी पाई जाती हैं। ठीक है, पूर्वोत्तर की साइड में पाई जाती हैं, छत्तीसगढ़ की साइड जैसे ये पहाड़ियाँ बढ़ती जाती हैं इस टाइप से, गुजरात से यहाँ से तो छत्तीसगढ़ की साइड तक यहाँ जो है पारसनाथ पहाड़ियाँ हैं। ओके, ओहो आंसर दिख गया। कौन सी पर्वत श्रेणी उत्तरी भारत और प्रायद्वीपीय भारत की मुख्य जल विभाजक है? और ऑप्शंस आर अरावली, सतपुड़ा, पश्चिमी घाट एंड विंध्य पर्वत। प्रश्न को दोबारा ध्यान से पढ़िए, कौन सी पर्वत श्रेणी है जो उत्तरी भारत यानी जो ऊपर वाला पार्ट है और प्रायद्वीपीय भारत का ज, मुख्य जल विभाजक है? ठीक है, तो देखिए वो आपकी ऑप्शन दे रखे हैं अरावली, सतपुड़ा, पश्चिमी घाट एंड विंध्य पर्वत। ठीक है, तो ये है आपकी विंध्य पर्वत, option number D is correct. Vindhya पर्वत श्रेणी उत्तरी भारत और प्रायद्वीपीय भारत की मुख्य जल विभाजक भी है, क्योंकि यह गंगा नदी के अपवाह क्षेत्र को प्रायद्वीपीय भारत के अपवाह क्षेत्र से अलग करती है। ठीक है, नेक्स्ट है, कौन सा पर्वत भारत में एकमात्र ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है? Most important question. Your options are Aravalli, Satpura, पश्चिमी घाट और विंध्य पर्वत। ठीक है, तो देखिए जो ब्लॉक पर्वत है वो आपका सतपुड़ा है। It means option number B is correct. Satpura Bharat, Satpura पर्वत भारत में एकमात्र ब्लॉक पर्वत है, ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है। ज्ञातव्य है यानी कि ब्लॉक पर्वत होता क्या है वो बताया जा रहा है। दो भ्रंश घाटियों के बीच स्थित पर्वत को ब्लॉक पर्वत कहते हैं। Like this you can say. ठीक है, अब यहाँ ये जो पार्ट है ना, ये जो धंस जाता है बीच में, that's called block पर्वत। ठीक है, तो ब्लॉक पर्वत कहते हैं। इस श्रेणी का विस्तार गुजरात से लेकर मध्य प्रदेश व उसके आगे छत्तीसगढ़ के छोटा नागपुर पठार तक है, जैसा अभी मैंने आपको बताया था। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी सतपुड़ा पर्वत के अंतर्गत आती है? Your options are Maikal, Mahadev, Rajpipla, उपयुक्त सभी। देखिए ये तीनों ही पहाड़ियाँ हैं जो कि सतपुड़ा पर्वत की श्रेणी के अंतर्गत आती हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन जब बनता है, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कुछ गड़बड़ हुआ है। राजपीपला, महादेव एंड मैकाल, यस। देखिए मैं आपको एक, एक बात बताती हूँ आपको, मैं आंसर बिल्कुल सही है ये। क्वेश्चन इसका जो बनता है ना वो इस तरीके से भी बन सकता है और इनका सीक्वेंस भी पूछ सकता है। वो आपको बोलेगा पूर्वोत्तर से पश्चिम, सॉरी पूर्व से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व, कुछ भी कह सकता है। राजपीपला, उसके बाद महादेव, उसके बाद मैकाल पहाड़ियाँ, इस तरीके से हैं ये। मेरे को नाइन्टी नाइन नहीं हंड्रेड परसेंट वैसे मैं श्योर हूँ इसी तरीके से है। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है बार बार ही उल्टा तो नहीं है, यहाँ पढ़ के लग रहा है ऐसा नहीं है। ये राजपीपला सबसे पहले आती है, उसके बाद महादेव है, उसके बाद मैकाल पहाड़ियाँ हैं, ठीक है। आंसर तो इसका पता चल ही गया। नेक्स्ट है सतपुड़ा पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ऑप्शन हैं धूपगढ़, महेंद्रगिरी, पारसनाथ और गुरु शिखर। देखिए गुरु शिखर तो हो नहीं सकती, पहले बता चुकी हूँ। पारसनाथ भी नहीं हो सकती, ये भी पहले बता चुकी हूँ, ये विंध्य की है, ठीक है। और ये किसकी? अरावली की है। बची महेंद्रगिरी और धूपगढ़। अब इनमें से आप बता दीजिए कौन सा आंसर है। धूपगढ़ आंसर आएगा, option number A is correct. Satpura पर्वत की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ चोटी है, जिसकी ऊंचाई जो है 1350 मीटर है, जो महादेव पहाड़ी पर स्थित है। धूपगढ़ चोटी के पास पंचमढ़ी हिल स्टेशन है, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी चाहिए, हाँ ये ये फैक्ट याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी मध्य प्रदेश व छत्तीसगढ़ की सीमा बनाती है? ओके, तो देखिए ऑप्शन है मैकाल, महादेव, राजपीपला और शेवाराय। कौन सी पहाड़ी है जो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की सीमा बनाती है? और वो है आपकी Maikal, option number A is correct. Now मैं बिल्कुल कंफर्म हूँ बिल्कुल कि ये जो मैंने आपको सीक्वेंस बताया था बिल्कुल सही बताया था इस क्वेश्चन में, राजपीपला और मैकाल और महादेव पहाड़ियाँ वाला, ठीक है। ओके, मैकाल पहाड़ी मध्य प्रदेश व छत्तीसगढ़ की सीमा बनाती है। मैकाल पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी की अगर हम बात करते हैं तो वह अमरकंटक है, जिससे नर्मदा और सोन नदियाँ निकलती हैं। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि नर्मदा और सोन नदियाँ कहाँ से निकलती हैं, पूछ लेगा डायरेक्ट आपसे, ठीक है। नेक्स्ट है, छोटा नागपुर पठार का अधिकांश हिस्सा किस राज्य के अंतर्गत आता है? ऑप्शन हैं झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल और ओडिशा, ठीक है। तो इसका अधिकांश हिस्सा आता है झारखंड के अंतर्गत, option number A is correct. <coughs> Sorry, Chota Nagpur पठार चार राज्यों में विभक्त है, झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल और ओडिशा में फैला हुआ है। इसका अधिकांश हिस्सा जो है वह झारखंड के अंतर्गत आता है। ओके, नेक्स्ट है, कौन सी नदी छोटा नागपुर पठार को दो भागों में विभक्त करती है? ऑप्शंस है स्वर्णरेखा, महानदी, दामोदर या फिर महानंदा। तो वो जो नदी है जो कि छोटा नागपुर पठार को दो भागों में डिवाइड कर देती है, that is Damodar. Option number C is correct. Chota Nagpur पठार से दामोदर व स्वर्णरेखा नदी निकलती है। दामोदर नदी छोटा नागपुर पठार को दो भागों में बांटती है, उत्तर में हजारीबाग पठार व दक्षिण में रांची पठार। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है, छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? Your options are Dhupgarh and Mahendragiri and Parasnath and Gurushikhar. बहुत इजी सा आंसर है, अब तो आप आराम से कर सकते हो, ऊपर क्वेश्चंस लगा चुके हो भैया। Parasnath hill option number C is correct. Parasnath hill Chota Nagpur पठार की सबसे ऊंची चोटी है। यह जैनियों का तीर्थ, प्रसिद्ध तीर्थ स्थल भी है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में संप्राय मैदान का उदाहरण है? ऑप्शंस है छोटा नागपुर पठार, रांची का पठार, मालवा का पठार या फिर दक्कन का पठार। तो वह है आपका रांची का पठार, जो कि भारत में संप्राय मैदान का उदाहरण है। Option number B is correct. Okay, Ranchi का पठार भारत में संप्राय मैदान का उदाहरण है। ज्ञातव्य है कि संप्राय मैदान अर्थात एकदम मैदान, कोई चट्टानी टीला नहीं पाया जाता है। संप्राय का मतलब होता है एकदम समतल मैदान जो होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, किस पठार को भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है? Most important question, most most important question. Chota Nagpur का पठार, बुंदेलखंड का पठार, मालवा का पठार या फिर दक्कन का पठार। छोटा नागपुर के पठार को भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है। Option number A is correct. Chota Nagpur पठार खनिजों की दृष्टि से सबसे ज़्यादा संपन्न है, इसलिए इसको भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो वो है राजमहल पहाड़ियों की स्थिति मुख्य रूप से किस राज्य में है? Your options are Jharkhand, Chhattisgarh, Paschim Bengal और ओडिशा। राजमहल पहाड़ियों के बाद में, बारे में बात हो रही है तो देखिए ये जो पहाड़ियाँ हैं सबसे ज़्यादा झारखंड में ही है। Option number A is correct, ठीक है। छोटा नागपुर पठार के उत्तर पूर्व में राजमहल पहाड़ियों की, राजमहल की पहाड़ियाँ हैं। राजमहल पहाड़ियों की स्थिति मुख्य रूप से झारखंड राज्य में है। मेघालय मत करके आना please answer. Mostly student Meghalaya और झारखंड में कंफ्यूज होते हैं, सो प्लीज़ करेक्ट आंसर जो है वो मेघा वो सॉरी झारखंड है। दंडकारण्य का पठार कितने राज्यों में विभक्त है? Your options are two, three, four और फाइव। जो दंडकारण्य का पठार है वह पांच राज्यों में विभक्त है। Option number D is correct. Dandakaranya का पठार का विस्तार ओडिशा, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश एवं तेलंगाना तक है, ठीक है। राज्यों के नाम याद रखना, कंफ्यूज नहीं होना एग्जाम में। भारत में टिन धातु का एकमात्र भंडार किस पठार पर पाया जाता है? Your options are Bastar का पठार, रांची का पठार, मालवा का पठार या फिर दक्कन का पठार।
भारत में टिन धातु का एकमात्र भंडार किस पठार पर पाया जाता है? तो वो है आपका बस्तर का पठार। Option number A is correct. ठीक है, दंडकारण्य का पठार खनिज संसाधन के भंडार की दृष्टि से महत्वपूर्ण क्षेत्र है। भारत में टिन धातु का एकमात्र भंडार इस पठार के अंतर्गत स्थित बस्तर के पठार में पाया जाता है। नेक्स्ट है, कौन सी शिलोंग पठार की सबसे ऊंची चोटी है? Your options are Mikir, Rengma, Nokrek या फिर टाइगर हिल। ठीक है, तो शिलोंग पठार की जो सबसे ऊंची चोटी है वह नोकरेक है। Option number C is correct. Nokrek Shillong पठार की सबसे ऊंची चोटी है जो मेघालय में स्थित है। शिलोंग पठार के अंतर्गत गारो, खासी, जयंतिया पहाड़ियाँ और ये इनके जनजातियों के नाम भी यही हैं। यहाँ पर रहने वाली जो जनजातियाँ हैं उनके नाम भी गारो, खासी, जयंतिया ही हैं। मेघालय में मिकिर व रेंगमा पहाड़ियाँ असम में पाई जाती हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन पहले मैं कम कर चुकी हूँ, मेरे को रिपीटेड क्वेश्चन लग रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्कन पठार का निर्माण किस युग में हुआ था? ऑप्शन है मेसोजोइक, सेनोजोइक, क्रिटेशियस या फिर पेलियोजोइक। तो जो दक्कन का पठार है उसका निर्माण हुआ था आपका क्रिटेशियस युग में। Option number C is correct. Deccan का पठार सतपुड़ा पश्चिमी घाट, सतपुड़ा पश्चिमी घाट तथा पूर्वी घाट के बीच में स्थित है। दक्कन का पठार मुख्य रूप से दक्कन ट्रेप की चट्टानों से बना हुआ है। इसका निर्माण क्रिटेशियस युग में हुआ था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी दक्कन पठार के अंतर्गत आती है? ऑप्शन है हरिश्चंद्र, बालाघाट, अजंता या फिर ये तीनों ही, यानी कि उपरोक्त सभी। तो दक्कन के पठार के अंतर्गत आने वाली जो पहाड़ियां हैं वो तीनों ही हैं। It means Harishchandra, Balaghat और अजंता तीनों हैं। Option number D is correct. Deccan का पठार के अंतर्गत महाराष्ट्र में हरिश्चंद्र, बालाघाट, अजंता व गाविलगढ़ पहाड़ियाँ पाई जाती हैं। आप सबके नाम याद रखना, हमारे क्वेश्चन में तीन के दिए गए हैं। It doesn't mean कि आपको केवल तीन ही याद रखने हैं, ओके, आपको सारे याद रखने पड़ेंगे क्योंकि वहाँ वो कुछ भी पूछ सकता है। ओके, महानदी बेसिन किस राज्य में अवस्थित है? Your options are Jharkhand, Chhattisgarh, Paschim Bengal और उड़ीसा। ओके, तो जो महानदी बेसिन है वह है आपका कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में। Your options, option number B is correct. Mahanadi basin Chhattisgarh राज्य में है। यह बेसिन धान उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध है। छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा भी कहा जाता है। ये फैक्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें, ठीक है, for one day exam. Okay, next है, प्रसिद्ध स्थल झुमरी तलैया किस राज्य में स्थित है? Your options are Jharkhand, Chhattisgarh, Paschim Bengal और उड़ीसा। तो जो झुमरी तलैया है वह किस राज्य में है? वह है झारखंड में। Option number A is correct.
झुमरी तलैया झारखंड के कोडरमा जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी गुजरात में पाई जाती है? योर ऑप्शंस आर गिर, अब इसका आंसर तो नहीं दिखने दूंगी मैं, ये मेरा टारगेट है। मांडव, बारदा या फिर उपरोक्त सभी। आंसर एक्चुअली इजी है, तीनों ही पहाड़ियाँ, गिर पहाड़ियाँ भी पाई जाती हैं गुजरात में, मांडव और बारदा भी। It means option number D is correct. Gujarat के सौराष्ट्र में तीन पहाड़ियाँ पाई जाती हैं, गिर पहाड़ियाँ, मांडव पहाड़ियाँ व बारदा पहाड़ियाँ। पूरे एशिया में शेर सिर्फ गिर के जंगलों में ही पाए जाते हैं जो कि सौराष्ट्र में स्थित हैं। बहुत फेमस है ये क्वेश्चन कि गिर, एशियाई शेर जो है वो कहाँ पाए जाते हैं, तो सौराष्ट्र के गिर में पाए जाते हैं, याद रखना है इसको, ठीक है। नाउ योर ट्वेंटी फाइव, नहीं नहीं ट्वेंटी फाइव का को आज तो ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट क्वेश्चन बने हैं इस टॉपिक से, तो हमने कवर कर दिए हैं। टेस्ट फोर जो है कंप्लीट हो चुका है। यहाँ आपको टेस्ट भी को, कम, नहीं काउंट कर रहे हैं, आपको क्वेश्चंस भी काउंट नहीं करने हैं, आपको टॉपिक काउंट करने हैं, आपके कितने टॉपिक कंप्लीट हो चुके हैं। Okay, so this is your fourth topic, यानी कि प्रायद्वीपीय भारत का पठार। इससे पहले हम उत्तर भारत का विशाल मैदान ले चुके हैं, हिमालय ले चुके हैं, उससे पहले हम आपका क्या ले चुके हैं, वो जो एक और टॉपिक था उसकी भी वीडियो आ चुकी है, अ, भारत की भौगोलिक स्थिति, वही था आई थिंक, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स कवर हो चुके हैं और आप लोग अपने सोर्स से पढ़ते रहा करिए। Okay, so thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हाँ गाइज, प्लीज़ अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। तब तक के लिए सब लोग प्लीज़ सेफ रहिए घरों में, क्योंकि बहुत ज़्यादा बुरा हाल है, मतलब डिफाइन नहीं किया जा सकता, इतना ज़्यादा बुरा हाल है, ठीक है। सो प्लीज़ सेफ रहिए, बाहर मत निकलिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो तब निकलिए, और घर आने के बाद सारी सेफ्टीज़ बरतिए। सो ठीक है, thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।